Hello guys, welcome back to YouTube channel. मैं आपका दोस्त और चैनल का होस्ट FARHAN। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताने वाला हूँ GTA 4 और GTA 5 की टेक टू इंटरैक्टिव की डिटेल्स के बारे में। मोबाइल के पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, क्या इन लोगों ने अनाउंस किया है और इसके क्या चांसेस है, और स्क्रीनशॉट के साथ में आपको प्रूफ के साथ में मैं सारी इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। ठीक है, तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरा एंड तक एकदम ध्यान से देखते रहना। जल्दी से कर दो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्टिंग में आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल के ऊपर पहली बार आए हो तो अब भी के भी सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर से प्रेस कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर दोस्तों आपके लिए मैं सारे के सारे एंड्रॉइड और पीसी गेमिंग के वीडियोस एकदम जल्दी लेकर के आ जाता हूँ। और दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करोगे ना तो गारंटी देता हूँ यार, फायदे में ज़रूर से रहोगे। तो चलिए गाइस अब शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो जो कि GTA 4 5 के ऊपर है। तो आप लोग वीडियो को एकदम ध्यान से देखिए। तो दोस्तों देखो, सबसे पहले तो आप लोग को बताता हूँ मैं GTA 5 और ऑनलाइन के बारे में। अब देखो टेक टू इंटरैक्टिव की बात करते हैं सबसे पहले हम लोग इस वीडियो के अंदर। अब इनका जो इवेंट हुआ था 8 अगस्त 2022 को, उस इवेंट के अंदर उन्होंने बोला क्या है इस गेम के बारे में, ये पहले आप लोगों को मैं क्लियर बताता हूँ, उसके बाद आपको सारी चीज़ें जो है वो ऑटोमेटिकली समझ जाएगी। ठीक है, देखो इन्होंने जो है ना दोस्तों, आसान शब्द में अगर मैं आपको समझाऊँ एकदम ईजी वर्ड में, तो इन लोगों ने यही बोला है कि GTA 5, GTA online और इसके जैसे या इसके साथ साथ अगर कोई दूसरे भी पीसी के जो गेम्स है जो मोबाइल के लिए कैपेबल हैं और हो सकते हैं, और साथ ही साथ कोई नया भी जो है वो गेम अगर हो सकता है तो वो मोबाइल के अंदर जो है वो रिलीज़ करने का इनका जो है वो प्लान है। उन्होंने ये बोला है, उन्होंने डायरेक्टली यही नहीं बोल दिया है कि भाई GTA 5 और GTA online को वो लोग लाने ही वाले हैं, 100% यहाँ पे उन्होंने ऐसा बोला नहीं है। उन्होंने सिर्फ बोला है कि अगर हम लोग पीसी कंसोल्स के जो गेम्स है, जो GTA 5, GTA online के हैं, वैसे जो गेम्स है, अगर ये मोबाइल के अंदर लाते हैं तो इनको as compare to PC consoles mobile में ये गेम्स को लाने के बाद में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होगा। ये उन लोगों का दोस्तों पूरा के पूरा सीन है। ठीक है, अब आपको एकदम क्लियर वर्ड के अंदर मैंने बताया। अभी जितने भी डाउट्स थे आप लोग के कि भाई आप लोग जो समझ रहे थे कि GTA 5 और GTA online आ ही जाएगा मोबाइल के अंदर और जो है वो टेक टू इंटरैक्टिव ने पूरा तरीके से डिसाइड कर लिया, या ऐसा नहीं है। जो रियलिटी है वो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बताया कि उनका प्लान है, वो ये थिंकिंग रखते हैं। ठीक है, तो ये है दोस्तों GTA 5 और GTA online का मोबाइल को लेकर के पूरा के पूरा सिनेरियो। दूसरी चीज़ अगर मैं अपनी लोगों से अगर बात करूँ यार, तो देखो टेक टू इंटरैक्टिव ने ग्रीन सिग्नल तो दिया है पूरी तरह से उनके इवेंट के अंदर, और उनका ये जो है दोस्तों थिंकिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की है, क्योंकि अगर वो लोग सच में ऐसा करते हैं तो अपने को सच में काफ़ी बेहतरीन गेम्स इनकी तरफ से अपने को देखने के लिए मिलेंगे आने वाले टाइम के अंदर। लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पे GTA ट्रायोलॉजी की, सॉरी GTA 5 की और ऑनलाइन की, तो ये जो गेम है ना दोस्तों, मैं आप लोगों को क्लियर बता दूं कि फ़िलहाल के लिए तो मोबाइल डिवाइसेस में चलने के लिए बिल्कुल भी तरीके से पॉसिबल नहीं है।
फ्लैगशिप फ़ोन्स कौन सा भी आप लोग ले लो, बिल्कुल तरीके से पॉसिबल नहीं है, कैपेबल नहीं है एंड्रॉयड स्मार्टफोन। और अगर मैं अगली वाली बात करूँ यहाँ पे पॉसिबिलिटीज़ की, जो कि GTA 5 online को लेकर के यहाँ पे चल रही है, तो यार बिल्कुल तरीके से ये गेम अभी फ़िलहाल के लिए आने वाले 2 साल तक के तो आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। जो इनकी पाइपलाइन है उसके अंदर अगर मैं आप लोगों को देखूँ तो 24 और 25 उस टाइम के ऊपर जो फ्लैगशिप फ़ोन्स होंगे उनमें शायद GTA 5, GTA online या फिर जो इन लोग प्रोग्राम कर रहे हैं PC गेम्स को मोबाइल में लाने का और जो दूसरे गेम्स के बारे में भी इन लोगों ने डिसाइड किया हुआ है, वो आपको तब देखने के लिए मिल सकते हैं, ना कि अभी। तो अभी 2022 और 23 तो पूरा खाली जाने वाला है। टेक टू इंटरैक्टिव की तरफ से सिर्फ आपको GTA trilogy mobile देखने के लिए मिलेगा जो कि 2023 में आएगा, वो तो आपको पता ही है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों GTA 5 और ऑनलाइन की यहाँ पे चल रही है मोबाइल डिवाइसेस को लेकर के। मैंने आपको क्लियर एकदम इस वीडियो के अंदर बता दिया, दूसरा कोई यूट्यूबर आपको बताएगा नहीं इतना डिटेल के अंदर जितना मैंने आपको इस वीडियो के अंदर एकदम अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करके बता दिया, ठीक है। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे GTA 4 mobile की। तो अब आप लोग यहाँ पे स्क्रीनशॉट देख सकते हो, ये ऑफिशियल स्क्रीनशॉट मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ जो कि टेक टू इंटरैक्टिव का है। और ये स्क्रीनशॉट उन लोगों ने अपने इवेंट के अंदर जो उन्होंने 8 अगस्त को किया था उसमें रिलीज़ किया हुआ है, बराबर। अब यहाँ पे दोस्तों आप लोग क्लियर देख सकते हो स्क्रीनशॉट में कि 20 गेम्स आपको मोबाइल के अंदर मिलने वाले हैं। कब से मिलने वाले हैं? आज से लेकर के 2025 तक के आपको 20 गेम्स 100% कंफर्म हो चुका है मिलने वाला है टेक टू इंटरैक्टिव और रॉकस्टार गेम्स की तरफ से। तो अब ये देख करके तो आप लोग को एक बात कंफर्म तरीके से पता चल गई कि भाई हाँ, आज से लेकर के 2025 जब आ जाएगा तब तक के अपने को रॉकस्टार या टेक टू की तरफ से 20 गेम्स मिलने वाले। आपको ये 20 गेम्स कौन कौन से होने वाले हैं वो तो आपको आने वाले टाइम के अंदर पता चलेगा, लेकिन 20 मिलने वाले हैं 100%, ठीक है। अब दूसरी मेन बात मैं आप लोग को यहाँ पे क्लियर बताता हूँ कि देखो GTA 4 जो है वो आप लोग को दोस्तों तभी देखने के लिए मिलेगा जब इन 20 गेम्स में वो शामिल रहेगा तो, वरना देखने के लिए नहीं मिलेगा। अगर ये जो 20 गेम्स में से GTA 4 भी उसके अंदर शामिल रहता है तो ही आप लोग को 2025 तक के गेम मिल जाएगा। अगर नहीं रहता है तो फिर यार आपको 2025 तक भी GTA 4 मिलने वाला नहीं है। अब आने वाले टाइम में ही पता चलेगा जब इवेंट्स होंगे इन टेक टू इंटरैक्टिव के आने वाले अपकमिंग जो इवेंट्स हैं जो उसके अंदर वो लोग जब बताएंगे तभी आपको कंफर्म पता चलेगा। तो ये एक सस्पेंस उन लोगों ने बना करके रखा है और मैंने आपको क्लियर बता दिया GTA 4 जो है वो मोबाइल में आएगा या फिर नहीं आएगा। अगर 20 में शामिल रहे तो बराबर आ जाएगा, नहीं है अगर शामिल है तो फिर तो यार 25 के बाद ही आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। अब आप मेरे से पूछेंगे तीसरा सवाल कि भाई पॉसिबिलिटीज़ क्या है सबसे ज़्यादा, तो उसके बारे में बात करते हैं यहाँ पे। तो देखो दोस्तों पॉसिबिलिटीज़ की अगर मैं बात करूँ तो मैं आपको क्लियर बता दूँ कि ये जो 20 गेम्स आप लोग को दिख रहे हैं ना, इसमें मेरे को नहीं लगता कि GTA 5, GTA online और GTA 4 शामिल रहने वाले हैं।
बहुत ही ज़्यादा कम चांसेस है यार मेरे को लग रहा है यहाँ पे। मैं आपको मेरा प्रेडिक्शन बता रहा हूँ क्योंकि ऑफिशियल तो आपको कोई बता ही नहीं सकता, वो तो टेक टू इंटरैक्टिव का जो इवेंट जब होगा, अपकमिंग जो इवेंट्स होंगे उन्हीं में एक एक करके अपने को गेम्स जो है वो पता चलेंगे। जैसे आप लोगों ने यहाँ पे नाम देखा जी टी ए ट्रायोलॉजी, वो फिस्कल 2023 के अंदर वो आने वाला, तो वो फर्स्ट गेम है। उसके बाद में बाकी के जो आप लोगों को 20 गेम्स मिलने वाले वो कौन कौन से है वो आपको अपकमिंग इवेंट्स के अंदर पता चलेगा। तो मैंने आपको मेरा प्रेडिक्शन बता दिया यहाँ पे कि मेरे को नहीं लगता ये तीनों के तीनों गेम्स इसमें से शामिल होंगे। क्यों ऐसा मेरे को लग रहा है? देखो GTA 4 मेरे को मालूम है कैपेबल है मोबाइल डिवाइसेस के अंदर चलने के लिए और बहुत टाइम से हम लोग इसका वेट भी कर रहे हैं, लेकिन GTA 6 बीच में घुस चुका है और GTA 4 का रीमास्टर्ड बीच में आ गया है। ये दोनों गेम्स की वजह से GTA 4 का जो मोबाइल एडिशन है उसको रॉकस्टार गेम्स जल्दी लॉन्च नहीं करेगा, बहुत डिले कर देगा। अगर वो लोग प्लान भी कर चुके होंगे GTA 4 को मोबाइल में रिलीज़ करने के लिए तो भी, क्योंकि उनको GTA 6 से तगड़ा पैसा मिलेगा, GTA 4 का रीमास्टर्ड और बाकी के जो RDR 1 है और बुली वगैरह की भी बात यहाँ पे चल रही थी, तो ये बहुत सारे गेम्स बीच में आ चुके हैं और यही जो है वो दोस्तों बीच में लड़ रहे हैं GTA 4 mobile edition के लिए। तो इस वजह से मेरे को इसी वजह से लग रहा है GTA 4 नहीं आएगा। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पे GTA 5 और ऑनलाइन की, तो उस उसका तो दोस्तों मैंने आपको पहले ही क्लियर बता दिया कि भाई मोबाइल डिवाइसेस ही जब कैपेबल नहीं है तो वो कहाँ से लॉन्च करेंगे। तो इस वजह से 2025 तक के मेरे को नहीं लगता तीनों गेम्स आएंगे। अब आने वाले टाइम में देखते हैं होता क्या है, और जो कुछ भी होगा मैं आपको इसी तरह से एकदम डिटेल के अंदर एक्सप्लेन किया करूँगा और जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी आपको डिटेल के अंदर बताया करूँगा, ठीक है। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो के अंदर इतना ही। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दोनों गेम्स की आपको मिल गई, GTA 4 की भी 5 की भी। 2025 तक देखते हैं क्या होता है इन गेम्स का मोबाइल को लेकर के, जो कुछ भी होगा आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो उसे लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट्स कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को जोर से प्रेस कर दीजिए। चलिए गाइस, मैं मिलता हूँ आप लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.